Hello friends, welcome back. मेरा नाम है sonashu और हमने लास्ट वीडियो के अंदर किया था hardware एंड Hardware Components, और इस वीडियो में हम उन्हीं कंपोनेंट्स को आगे डिटेल में देखने वाले हैं। तो अगर आप लोगों ने पुरानी वीडियो नहीं देखी है तो please go and check it out, मैं उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। एंड चलिए शुरू करते हैं।
सो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम लोग पढ़ने वाले हैं input output devices के बारे में। सो, सबसे पहले ये जान लेते हैं कि input output devices क्या होती हैं। These devices perform the function of input device as well as of output device. They are also called input output devices. तो फ्रेंड्स, यहाँ पे हम क्या बोल रहे हैं कि वो हार्डवेयर, वो हमारा हार्डवेयर जिसे हम छू सकते हैं, हम देख सकते हैं, वो जो टैंजिबल हमारी फिजिकल पार्ट्स हैं कंप्यूटर के, जो हमारा हार्डवेयर है, वो हार्डवेयर जो कि इनपुट डिवाइस के साथ साथ आउटपुट डिवाइस भी हैं, उनकी जो रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं, जो उनके फंक्शंस हैं, उनको निभाते हैं, उन्हें हम input output devices बुलाते हैं। ठीक है, और अगर मैं इसकी कोई एग्जाम्पल की बात करूं तो इसकी सबसे बेस्ट जो एग्जाम्पल है वो है modem. ठीक है, और दूसरा है Network interface card, जो इस तरीके का दिखाई देता है। और आज इस वीडियो के अंदर हम थोड़ा डिटेल में पढ़ेंगे कि वो किस तरीके से इनपुट आउटपुट डिवाइस है। चलिए आगे देखते हैं।
सो फ्रेंड्स, आज हम सबसे पहले जिस हार्डवेयर डिवाइस की बात करने वाले हैं वो है modem. Modem जो है हमारा एक input output device है। चलिए फर्स्ट पॉइंट देखेंगे, modem is the short form for modular demodulator. अब इसमें हमने क्या बताया कि जो modem है वो टू वर्ड्स को जो है मिला के बना है, जो कि कौन कौन से हैं, modulation एंड demodulation. और उसमें से modulator से हमारे पास एम ओ आता है एंड demodulator से डी ई एम आता है। और ये क्या होती हैं हम आगे देखेंगे। चलिए second point, A modem is a device or program that enables a computer to transmit data over, for example, telephone or cable lines. अब जो यहाँ पे हमने बताया है वो ये है कि जो हमारा modem का यूज है वो टेलीफोन लाइंस या cables के थ्रू डेटा भेजने के लिए किया जाता है। जो हमारा modem है वो टेलीफोन या केबल लाइंस के ओवर हमें डेटा सेंड करने में हेल्प करता है। ठीक है, आगे देखेंगे, computer information is stored digitally whereas information transmitted over telephone lines is transmitted in the form of analog waves. A modem converts between these two forms.
अब हम क्या बता रहे हैं कि जो हमारी कंप्यूटर में जो इंफॉर्मेशन होती है वो हमेशा ही एक डिजिटल सिग्नल या डिजिटल वेव, डिजिटल फॉर्म में स्टोर होती है। लेकिन वहीं पे जब हम एक एनालॉग सिग्नल की बात करते हैं जो रिक्वायर्ड है ट्रांसमिट करने के लिए टेलीफोन लाइंस के लिए ऊपर या फिर केबल लाइंस के ऊपर, तो जो हमारा modem है वो यही डिजिटल और एनालॉग के बीच में स्विच करने में हमें मदद करता है। तो modem एक ऐसा हार्डवेयर डिवाइस है जो एनालॉग एंड डिजिटल डेटा के बीच में एक रियल टाइम में डेटा सेंड एंड रिसीव करने में हेल्प करता है। ठीक है, चलिए fourth point, modulates an analog carrier signal to encode digital information and demodulates such a carrier wave to decode the transmitted signal. अब हम क्या बता रहे हैं, इसे थोड़ा ध्यान से आप समझ भी लीजिएगा। एक तो जो हमारा कंप्यूटर है, ठीक है, या सिर्फ हमारा राउटर है, उसे ब्रॉडबैंड से नेटवर्क से जोड़ने के लिए हमें modem इस्तेमाल करने की जरूरत पड़ती है। ठीक है, और जो हमारा डिजिटल सिग्नल है, ठीक है, एनालॉग जो हमारी फोन लाइन है, टेलीफोन लाइन है, उसके ऊपर ट्रांसमिट नहीं हो सकता है। ठीक है, इसलिए हमें जो हमारा डिजिटल सिग्नल है उसे एनालॉग में कन्वर्ट करना पड़ता है और इस कन्वर्जन को हम क्या बुलाते हैं, modulation बुलाते हैं। कि जो हमारा डिजिटल सिग्नल है हमने उसे एनालॉग में कन्वर्ट करके मॉड्यूलेट कर दिया और अब वो रेडी है टेलीफोन लाइन के ऊपर सेंड करने के लिए। देखिए डिजिटल था, modem ने उसे एनालॉग में कन्वर्ट किया, modulation किया, अब वो टेलीफोन लाइंस के थ्रू हम भेज सकते हैं। और अब क्या होगा कि अब हमें वो जो इन्फॉर्मेशन हमने सेंड की है वो हमें वापस चाहिए, हमें एनालॉग से फिर से डिजिटल चाहिए। अब जो यहाँ पे कन्वर्जन करेगा modem एनालॉग से डिजिटल में, इसे हम बुलाएंगे demodulation. ठीक है, और यहाँ पे हमारी जो डेटा है एनालॉग से वो दोबारा से डीमॉड्यूलेट होके डिजिटल फॉर्म में हमारे पास वापस आ गया है। ठीक है, ये है हमारा modulation और demodulation का कॉन्सेप्ट। ठीक है, चलिए आगे देखेंगे नेक्स्ट पॉइंट। सो फ्रेंड्स, इसी में हम लोग आगे फिफ्थ पॉइंट देखेंगे modem के अंदर। When we send the data from one computer to another computer, then the modem works like an output device, and when we receive data from other computer, it works as an input device. So friends, हमने क्या बोला है कि जो modem है वो आउटपुट और इनपुट दोनों की तरह काम करता है, पर किस सिनेरियो में वो इनपुट है और किस सिनेरियो में वो आउटपुट है वो बताया है। जब भी हम डेटा सेंड करेंगे, जब भी हम सेंड करने वाली साइड पे होंगे तब हम लोग आउटपुट डिवाइस होंगे, ठीक है, और जब भी हम रिसीव करने के एंड पे होंगे तब हम लोग क्या होंगे, Input device होंगे। ठीक है, और जो modem है वो दोनों ही साइड पे जरूरी है। अगर आप दो कंप्यूटर्स के बीच में जो है डेटा शेयर करने की कोशिश कर रहे हैं, टेलीफोन लाइंस के ओवर, तो दोनों ही साइड पे modem होना जरूरी है ताकि modulation और demodulation दोनों हो सके। ठीक है, सिक्स पॉइंट देखेंगे, there are two types, internal and external modem. अब जो हमारे modem है वो दो तरह के हैं, एक इंटरनल modem है और एक एक्सटर्नल modem है। An internal modem is connected to the motherboard inside the C P U and they are sometimes called onboard modems. अब एक तो यहाँ पे नोट कर लेंगे कि जो इंटरनल modem है उसे हम ऑनबोर्ड modem भी कहते हैं, और ये कहाँ पे कनेक्ट हो जाते हैं, ये मदरबोर्ड के ऊपर, सीपीयू के अंदर हमारा मदरबोर्ड है वहां पे कनेक्ट हो जाते हैं। ठीक है, तो ये जो मॉडम्स होते हैं इंटरनल modem, ये एक एक्सटेंशन बोर्ड की तरह आते हैं जो कि जो वेकेंट स्लॉट होता है, एक्सटेंशन स्लॉट होता है मदरबोर्ड के अंदर, वहां पे अटैच हो जाते हैं और इन्हें हम ऑनबोर्ड modem कहते हैं। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट देखेंगे, external modems are attached to the computers into a port which almost all personal computers have. अब जो हमारे एक्सटर्नल modem की अगर हम बात करें तो वैसे एक बॉक्स की तरह दिखता है जो कि हमारे कंप्यूटर के बाहर रहता है और वो port R S two three two जो मोस्टली कंप्यूटर्स में होता है उसके अंदर कनेक्ट हो जाता है। ठीक है, और अगर हम एक डिफरेंस की बात करें इंटरनल और एक्सटर्नल modem के अंदर, जो इंटरनल modem है वो एक्स्ट्रा स्पेस नहीं लेता क्योंकि वो सीपीयू के अंदर ही चला जाता है। वहीं पे अगर हम एक्सटर्नल modem की बात करें तो इसका जितना भी साइज होगा ये उतनी स्पेस एक्स्ट्रा लेता है, पर इनका साइज कुछ बहुत ज्यादा बड़ा नहीं होता है, स्मॉल ही होता है यूजुअली इन केसेस के अंदर। जब तक आप लोग किसी बहुत बड़े फैक्ट्री के अंदर या किसी कंपनी के अंदर मॉडम्स का एक दूसरे के साथ कनेक्ट करके यूज नहीं कर रहे हैं, तो पर्सनल जो हमारा घरों में यूज होता है वो छोटा ही रहता है। तो यहाँ पे मैंने एक टेबल बनाया है, यहाँ पे समराइज किया है थोड़ा सा जो भी हमने ऊपर क्योंकि दो स्लाइड्स में कवर किया है। एक तो है जो प्रोसेस ऑफ modulation, इसमें क्या होता है, हम डिजिटल सिग्नल्स को एनालॉग सिग्नल्स में कन्वर्ट करते हैं, मतलब कंप्यूटर से टेलीफोन लाइन पे हमारा डेटा सेंड कर रहे हैं। और इस टाइम पे हम क्या कर रहे हैं, हम आउटपुट डिवाइस की तरह एक काम कर रहे हैं क्योंकि हम लोग डेटा सेंड कर रहे हैं। ठीक है, नेक्स्ट is demodulation. अब यहाँ पे क्या हो रहा है, हम कन्वर्ट कर रहे हैं एनालॉग सिग्नल को डिजिटल सिग्नल के अंदर, मतलब टेलीफोन लाइन से कंप्यूटर के अंदर हम लोग डेटा लाने की कोशिश कर रहे हैं। और इस टाइम पे हम इनपुट डिवाइस जो है हमारा modem एक इनपुट डिवाइस की तरह वर्क कर रहा है क्योंकि वो डेटा रिसीव कर रहा है। ठीक है, I hope अगर आप ये थोड़ा चार्ट को भी ध्यान से देखेंगे तो हमने ऊपर जो भी डिस्कस किया है वो आपको बहुत अच्छे से क्लियर हो जाएगा। पर फिर भी अगर कोई ऐसी चीज होगी जो आपको क्लियर ना हो, please comment in the comment section below और मैं आप लोगों को वहां पे क्लियर कर दूंगी। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं।
तो फ्रेंड्स, हमारा आज की वीडियो का जो अगला डिवाइस है, input output device है, वो है Network interface card और वो कुछ इस तरीके का दिखता है। तो चलिए पहला पॉइंट करेंगे। A network interface card, more commonly referred to as N I C, is a computer circuit board that is installed in a computer so that it can be connected to a network. अब हमने क्या बताया कि जो उसे हम N I C बुलाते हैं शॉर्ट के अंदर, तो N I C जैसे कि आप देख सकते हैं, N stands for network, I is interface, C is card, तो हम इसे शॉर्ट में N I C बुलाते हैं। और ये क्या करता है, ये हमें हेल्प करता है हमारे कंप्यूटर को नेटवर्क के साथ कनेक्ट होने में। ठीक है, ये हमारे जो है, एक पहली बात तो ये है कि एक सर्किट बोर्ड की तरह दिखता है और ये हमारे कंप्यूटर में इंस्टॉल हो जाता है, जिससे हम हमारे कंप्यूटर को मदद मिलती है नेटवर्क के साथ कनेक्ट करने में। चलिए आगे देखेंगे second point. This device allows computers to be joined together in a LAN. अब LAN क्या है? LAN है हमारा लोकल एरिया नेटवर्क, ये भी याद रखेंगे हम लोग। चलिए, तो अब ये जो हमारी डिवाइस है ये हमारे कंप्यूटर्स को एक साथ आपस में ज्वाइन होने के लिए भी हेल्प करती है। ठीक है, किसके अंदर? एक लोकल एरिया नेटवर्क के अंदर, जो हमारा एक नेटवर्क बना है हमारा लोकल एरिया के अंदर, उसमें जितने भी कंप्यूटर्स हैं उन्हें आपस में ज्वाइन करने में मदद करती है। थर्ड पॉइंट है, a computer network connects many computers with one another so that they can send and receive data on the network. अब जो हमारे कंप्यूटर्स आपस में जो हैं ज्वाइन हो गए हैं, लिंक हो गए हैं लैन के ऊपर, एक नेटवर्क के ऊपर, तो जो वो हमारे कंप्यूटर्स हैं वो आपस में डेटा जो है रिसीव कर सकते हैं और सेंड कर सकते हैं उस नेटवर्क के अंदर। और ये जो सब कुछ है, ये सारी जो कम्युनिकेशन पॉसिबल हुई है वो हमारे एन आई सी जो कि Network interface card है उसकी मदद से हुई है। चलिए
तो फ्रेंड्स, आज हमने हमारे वीडियो के अंदर एक कंपोनेंट कवर किया हार्डवेयर कंपोनेंट सेक्शन में से, और जो बाकी के कंपोनेंट्स हैं वो हमारे नेक्स्ट वीडियो के अंदर कवर करेंगे। सो, अगर आपको वीडियो पसंद आई हो please like, share and comment below, and also please subscribe to the channel अगर अभी तक आपने नहीं किया है, और जो हमारी नोटिफिकेशन बेल है उस पर क्लिक कर दीजिएगा ताकि आपको नेक्स्ट टाइम नोटिफिकेशन आ जाए। So till then stay tuned and thank you.